हेलो फ्रेंड्स, आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू वीडियो। सो आपको पता होगा कि samsung का 2024 का न्यू टीवी लॉन्च हो चुका है और आपके पास जो आज मैं टीवी दिखाने जा रहा हूँ आपके सामने वो है आपका QLED Q60D। और ये रहा आपके सामने एक टीवी डिस्प्ले में देख सकते हैं ये तो q60d मॉडल है, 55 इंचेस का, ये 43 से स्टार्ट होता है। साइड से अगर आप देखेंगे तो ये बेजललेस आपका टीवी है और साइड से अगर आप देखें तो काफ़ी स्लिम टीवी देखने को मिलती है। तो इसका लुक्स जो है काफ़ी अट्रैक्टिव है और बेजललेस है। इसमें अगर हम बात करें रिमोट में तो देखें सोलर सेल रिमोट आपको मिल रही है यहाँ पे और काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है। बैक में सोलर पैनल लगा हुआ है और साइड में आप देखेंगे यहाँ पे आपके पास टाइप सी चार्जिंग पोर्ट है जिससे आप अपने मोबाइल चार्जर चार्ज कर सकते हैं। तो काफ़ी हैंडी है, लेस कीज़ यहाँ पे दिए गए हैं, काफ़ी कम बटन है। और ये जो है आपका देख सकते हैं पिक्चर्स क्वालिटी वाइज भी काफ़ी इम्प्रूव्ड है इस बार। सो लास्ट ईयर से अगर आप देखेंगे तो पिक्चर्स काफ़ी इम्प्रूव किया गया है इसमें देखने से। सो अगर साइड विंग हो या फिर फ्रंट हो आपको बेटर पिक्चर्स क्वालिटी देखने को मिलेगी इस बार। साथ ही साथ यहाँ पे थोड़ा यूआई में भी चेंजेस किए गए हैं, तो देखते हैं कि इस टीवी में आपको क्या क्या दिया जा रहा है इस बार। तो सबसे पहले इस टीवी को हम करते हैं सेटअप। तो सेटअप करने से पहले करना क्या है, इस टीवी को हमें करनी है इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट। तो वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये जो है वाईफाई हम कनेक्ट कर ले रहे हैं। अभी जो है वाईफाई कनेक्शन के बाद हम इसे करेंगे होम पे जाएंगे और देख सकते हैं सेटअप नाउ पे क्लिक करेंगे। सेटअप नाउ पे जैसे आप क्लिक करेंगे टर्म्स एंड कंडीशंस का पेज आ जाएगा, इसको एग्री करना है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं और एग्री करने के बाद इसे आप ओके कर दें। इसके बाद आपके पास यहाँ पे आ, क्या-क्या लॉगिन करने से आपको फीचर्स मिलेंगे वो दिखेगा यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको samsung अकाउंट के साथ लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए आपके पास ऑप्शन है क्यूआर कोड, रिमोट कंट्रोल या फिर वेबसाइट के थ्रू। तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं क्यूआर कोड स्कैन करके लॉगिन कर रहे हैं। डिटेल इसका वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अपने samsung फ़ोन या फिर कोई भी फ़ोन आप अदर ब्रांड का यूज़ करें, किसी भी फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। तो क्यूआर कोड ओपन करना है यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे हैं क्यूआर कोड स्कैनर ओपन कीजिए अपने फ़ोन में, क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए। और अगर आपके पास samsung फ़ोन है तो काफ़ी इजी प्रोसेस है, यहाँ पे आपका अकाउंट ऑटोमेटिक दिखा देगा और यहाँ पे नेक्स्ट करनी है। नेक्स्ट जैसे ही करेंगे आपका सिंगल क्लिक में आपका samsung अकाउंट आपके samsung TV में लॉगिन हो जाएगा। अगर दूसरे ब्रांड का फ़ोन है तो आप वहाँ पे भी कर सकते हैं। इसे आप लेटर कर दीजिए।
और यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है पेज सेटअप हो रहा है, लॉगिन हो रहा है, तो हमें वेट करना पड़ेगा। और ये देख सकते हैं हमारा जो आईडी है जो फ़ोन में लॉगिन किया हुआ था सेम आईडी के साथ ये लॉगिन हो चुका है। तो अभी इसे करेंगे नेक्स्ट। और यहाँ पे आपके पास दो वॉइस असिस्टेंट है, अलेक्सा एंड बिक्सबी। तो अभी हम बिक्सबी सेटअप कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं अमेज़ॉन प्राइम का वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री में मिलता है, तो आप इसे भी सेटअप कर सकते हैं। अभी जो मेन आपको मैं अगर पेज दिखाऊं तो ये है आपका न्यू होम पेज। और यहाँ पे आपको सारे ही लाइक गूगल टीवी में जैसा देखते हैं कि सारे कंटेंट आपको एक ही पेज पे मिल जाती हैं, वो सेम यहाँ पे अभी आपको दिखती है, लाइक नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो वगैरह से सभी कुछ। तो ये देख रहे थे फॉर यू आपके कंटेंट रिकमेंड करता है। लाइव में जब जाते हैं तो लाइव में मूवीज़ हो, न्यूज़ हो, कौन से चैनल पे लाइव क्या चल रहा है वो सारा कुछ दिख जाएगा। और ऐप के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पे सारे एप्लीकेशंस जो दिए गए हैं या तो आप इंस्टॉल कर चुके हैं या फिर जो इंस्टॉल नहीं किया वो भी सारा कुछ यहाँ पे दिखेगा। तो पहले ऐप्स के अंदर दिखता था, इस बार ऐप्स के पूरा होम पेज पे ही आपको दिख जाएगा। तो ऐप इस बार स्पेशल कैटेगरी कर दिया गया है। तो यहाँ पे देखेंगे जिस टाइप के भी आपको एप्लीकेशन यूज़ करनी है वो सारा आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये जो है आपका ऐप बार पे है जिसे आप मूव कर सकते हैं, या फिर पॉपुलर कौन सा एप्लीकेशन इस वीक वो भी दिखा रहा है आपको। सो एज पर योर यूजेस किस टाइप के आप एप्लीकेशन ज़्यादा यूज़ करते हैं वो रिकमेंड भी करेगा। ये गेम सेक्शन है जहाँ पे आप गेम खेल सकते हैं। तो यहाँ पे मेजर जो भी ओ टी टीज़ आपको चाहिए वो आपको मिल जाती हैं। ये है स्मार्ट थिंग्स हब, जहाँ पे आप अपने टीवी से आप अपने सारे स्मार्ट अप्लायंसेस को कंट्रोल कर सकते हैं। तो जैसे samsung के पास fridge, washing machine, AC, microwave सारा स्मार्ट आता है, सारे को कनेक्ट कर सकते हैं अपने टीवी से और मॉनिटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे फेवरेट जैसा देख सकते हैं, जो जो कनेक्टेड है आपको दिख रहा होगा क्या क्या प्रोडक्ट कनेक्ट किया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे डिवाइस पे अगर आप जाएंगे तो वो भी वहाँ पे दिख जाएगा आपको डिवाइस सेक्शंस के अंदर में। तो देख सकते हैं डिवाइस के अंदर दिख गया क्या क्या हमने कनेक्ट किया। और लाइव के अंदर यहाँ पे आपको एनर्जी मॉनिटर आप कर पाएंगे। सो अभी जो है आ, आपके पास जो मॉनिटर कर सकते हैं। दूसरा जो है रिंग माई फ़ोन करके फीचर है जो काफ़ी यूज़फुल है। सो मान लीजिए आपका फ़ोन मिसप्लेस हो गया तो यहाँ से सेम अकाउंट के साथ अगर आपका लॉगिन है फ़ोन और टीवी, तो आप अपने डायरेक्टली टीवी से फ़ोन को रिंग कर सकते हैं और आपका फ़ोन जो है साइलेंट मोड पे भी रहेगा, म्यूट पे भी रहेगा, फिर भी आपका फ़ोन रिंग हो जाएगा। तो ये काफ़ी यूज़फुल है, जैसा मैं दिखाता रहा हूँ यहाँ पे। तो आपका फ़ोन जो है देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है notification, TV is trying to find out. तो ये जो है आपका टीवी पे आपको नोटिफिकेशन भी मिलेगा कि क्या क्या प्रोडक्ट आपने कनेक्ट किया हुआ है। मान लीजिए फ्रिज का डोर ओपन कर दिया, उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। एनर्जी कंजप्शन को मॉनिटर कर सकते हैं। सो मान लीजिए आपके घर में एक से ज़्यादा या कोई भी प्रोडक्ट आप रन कर रहे हैं, कितना पावर कंज्यूम कर रहा है वो आप चेक कर पाएंगे यहाँ पे। तो आपका डेली हो गया, वीकली, मंथली आप मॉनिटर कर सकते हैं। अगर होम पेज के ऊपर आप डेली के ऊपर जाएँ, डेली में क्या क्या करते हैं तो जो ज़रूरत होती है उसके बेसिस पे आपको ये सेक्शन दे दिया गया है, जैसे easy connection, remote PC, Samsung desk and all. और यहाँ पे आपको मिलती है एम्बिएंट मोड। तो टीवी तो आप देखते ही हैं, जब आप टीवी नहीं देखते हैं आप इसे फ्रेम के जैसा, फ़ोटो फ्रेम की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, वॉलपेपर यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके लिए काफ़ी सारा कलेक्शंस दिया हुआ है, स्टोरेज स्टोर किया हुआ है फ़ोटो फ्रेम्स वगैरह, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको मिलती है कैमरा एक्सपीरियंस। और कैमरा एक्सपीरियंस में अभी यहाँ पे जैसे आप एक्सरसाइज करते हैं और टीवी में वीडियो देखिए, कैमरा लगा दिए टीवी में और सेम आपका बॉडी लैंग्वेज, आपकी पोस्चर्स मैच कर रहे हैं नहीं, वो आप अपने टीवी पे देख सकते हैं। तो ये काफ़ी यूज़फुल है जो खुद को फिट रखना चाहते हैं उनके लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ये आपको पूरा सेटिंग का जो है बार है, जहाँ पे सारा ऑप्शंस दिया गया है। तो अगर इसे मूव करना चाहते हैं तो एडिट पे जा कर के किसी आइकन को मूव करना है अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग, वो मूव भी कर सकते हैं। तो जैसा देख सकते हैं मैं जिधर भी चाहूँ प्लेस कर सकता हूँ, जिस ऑप्शंस को, फंक्शन को मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ। ये है सेटअप। तो सेटअप में अगर देखेंगे यहाँ पे एक पेज पे जब जाते हैं तो यहाँ पे पूरा सेट हो, हो गया, सेटअप पेज हो गया। एक्सपर्ट सेटिंग में आप जाएंगे, कलर बूस्टर दिया गया जहाँ पे ऑफ, लो, हाई कर सकते हैं, जो आपका कलर कॉन्ट्रास्ट कैसा आपको पसंद है उसके बेसिस पे। और ये है स्मार्ट कैलिब्रेशन जो आप स्मार्ट थिंग से यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर साउंड में आते हैं तो यहाँ पे आपको क्यू सिम्फनी सेटअप ऑप्शन दे दिया गया है, जो आपके पास पहले ये सेटअप ऑप्शन पहले स्पेसिफिक नहीं था, इस बार आपको दे दिया गया है, जहाँ पे आप टीवी का साउंड प्लस साउंड बार दोनों एट द सेम टाइम आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे। और यहाँ पे आपको देख पाएंगे जो H D M I sound bar आप लगाते हैं डॉल्बी एटमॉस वाले, उसके लिए दिया गया है।
अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो इसमें आपको साउंड आउटपुट पे अगर जाएंगे तो यहाँ पे ब्लूटूथ स्पीकर में दो स्पीकर्स वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो आपके पास मान लीजिए एक से ज़्यादा स्पीकर है तो आप दोनों को कनेक्ट कर सकते हैं अप टू टू ब्लूटूथ डिवाइसेस, या फिर आप दो लोग एक साथ बैठ के टीवी देख रहे हैं तो अपने अपने ब्लूटूथ जो नेक बैंड हो गया, बर्ड हो गया, उसको कनेक्ट करके आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये आपका हो गया टीवी का मॉडल कौन सा वो दिखेगा। एप्पल एयर प्ले का सेटिंग दिया गया है, तो आप आईफोन यूज़र हैं, एप्पल एयर यूज़र हैं, एप्पल यूज़र हैं तो आप यहाँ पे आप अपने टीवी को मिरर कर सकते हैं। ये आपका जनरल जहाँ पे वॉइस का सेटअप है, तो वॉइस में आपके पास बिक्सबी एंड अलेक्सा दो वॉइस असिस्टेंट है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं वॉइस असिस्टेंट के लिए। यहाँ पे आपका अगर आप जाएंगे पावर एंड एनर्जी के ऊपर तो आपका जो बताया था सोलर रिमोट, वो कितना पावर चार्ज्ड है, कितना बैटरी है उसमें, वो चेक कर पाएंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं आप अवेलेबल रिमोट बैटरी यहाँ पे दिख रही है, कितना परसेंट आपका चार्ज्ड है। तो आपको लगता है कि कम चार्ज है तो आप जल्दी चार्ज कर सकते हैं टाइप सी के साथ। यहाँ पे आपका जो है स्क्रीन ऑप्शन दिया गया है, सो लाइक स्क्रीन मिररिंग करते हैं उसका। और यहाँ पे डिवाइस केयर हो गया, मेंटेनेंस मोड दिया गया, तो ये काफ़ी यूज़फुल है। सो जैसे आप मान लीजिए फैक्ट्री रीसेट मारते हैं तो आपका क्या होता है, जो भी डेटा है वो सब क्या होता है, इरेज हो जाती है। वो यहाँ पे क्या है, आप उसे बैकअप लेकर रख सकते हैं यूएसबी में। तो यहाँ पे आपको उम्मीद करता हूँ कि इसका जो न्यू टीवी का जो इन्फॉर्मेशन हमने आपको दिया पसंद आया होगा। दूसरा इसमें एक फ़ीचर दिया गया है जो बता रहा हूँ, जो इम्पोर्टेंट है इसमें, वो है आपका मल्टी व्यू। सो मल्टी व्यू में क्या है, आप एट द सेम टाइम दो टाइप के कंटेंट आप देख सकते हैं। तो एक तो हो गया आपका लाइव टीवी चैनल हो गया या samsung TV प्लस हो गया, साथ ही साथ सेकंड स्क्रीन पे आप अपने मोबाइल को स्क्रीन मिररिंग करके या फिर आप लैपटॉप स्क्रीन मिररिंग करके या फिर कैमरा को आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ये ऑप्शन है जो आप सिलेक्ट कर सकते हैं क्या यूज़ करना है। तो ये जो है आपको मैंने सेटअप किया है यहाँ पे TV, Samsung TV and mobile. तो एक तरफ samsung TV प्लस चलेगा, दूसरे स्क्रीन पे आपका मोबाइल का स्क्रीन आएगा। तो यहाँ पे आप मोबाइल मिररिंग कर लीजिए और यहाँ पे आप एट द सेम टाइम दो प्रोग्राम आप देख पाएंगे। तो ये रहा new user interface Samsung new Samsung QLED TV. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होंगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.